हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है JSTIPS YouTube Channel में। और आज की इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं होम टैब में अलाइनमेंट ग्रुप और नंबर ग्रुप के बारे में। उससे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर दो ग्रुप दिखाई दे रहे होंगे, फॉन्ट ग्रुप और क्लिपबोर्ड ग्रुप। दोस्तों मैं इन दोनों ग्रुप के बारे में वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहां पर जाके वीडियो को जरूर देखना। आज हम सीखने जा रहे हैं अलाइनमेंट ग्रुप और नंबर ग्रुप के बारे में। मैं Jaipal Singh, let's begin the topic. और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ ही साथ बेल आइकन घंटे भी प्रेस जरूर कर देना। तो अब हम यहाँ पर सीखेंगे, सबसे पहले यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन दिया गया अलाइन लेफ्ट का, इसके बाद ऑप्शन दिया गया अलाइन सेंटर का और नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया अलाइन राइट का। तो यहाँ पर इसका काम क्या है, जैसे कि दोस्तों आप मेरा डेटा देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैंने कुछ कोड टाइप कर रखे हैं, तो ये आपको किस साइड में शो हो रहा है, राइट साइड में शो हो रहा है। इसके बाद अगला जो कॉलम है ये आपको किस साइड में शो हो रहा है, लेफ्ट साइड में शो हो रहा है। तो अगर आप दोस्तों चाहते हो कि मेरा डेटा ये सेंटर साइड में शो हो या ये राइट साइड में शो हो, ये भी राइट साइड में शो हो, तो उसके लिए आप क्या करोगे। तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है आपको लेफ्ट वाला ऑप्शन। आप चाहते हो जो मेरा डेटा है ये राइट में ना हो बल्कि लेफ्ट में हो, तो उसके लिए आप क्या करोगे, सिंपल सेलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक कर लोगे, जो आपका डेटा है वो यहाँ पे लेफ्ट साइड में हो चुका है। अब दोस्तों आप देख पा रहे होंगे जो मेरा एक कॉलम है केवल उसी पर वर्क हुआ था क्योंकि मैंने इसको सिलेक्ट किया था। अब आप चाहते हो जो मेरा पूरा डेटा है ये लेफ्ट राइट सेंटर हो, तो इसके लिए आप क्या करोगे, इस पूरे डेटा को सिलेक्ट कर लोगे। सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे इन तीनों ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं जो डेटा वो सेंटर में हो जाए टोटली, तो आप सेंटर वाले ऑप्शन पर यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे जैसे मैंने सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, जो हमारा डेटा था वो टोटली यहाँ पे सेंटर में हो चुका है। इसके बाद अगर आप चाहते हो जो हमारा डेटा ये राइट में हो जाए, तो उसके लिए आप डेटा को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर राइट पे क्लिक कर लेंगे, तो आपका डेटा राइट में हो जाएगा। अगर यहाँ पर आप सेंटर पे क्लिक करेंगे तो आपका टोटल डेटा यहाँ पर सेंटर साइड में हो चुका है। इसके बाद ऊपर आपको दिखाई दे रहे होंगे टॉप ऑप्शन, मिडिल का ऑप्शन और बॉटम का ऑप्शन। इन तीनों का काम क्या है, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कुछ भी चेंजिंग नहीं होगा। अब यहाँ पर चेंजिंग क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि दोस्तों जो हमारे रो की हाइट है वो बिल्कुल यहाँ पे कम है। अगर हमारे रो की हाइट ज़्यादा रहेगी तो यहाँ पर हम इन टॉप मिडिल बॉटम का यूज कर पाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर इसकी हाइट थोड़ी बड़ी कर लेता हूँ और उसके बाद मैं इन तीनों ऑप्शन का यूज करके आपको दिखाता हूँ। अब मैंने इनकी रो की हाइट यहाँ पे बड़ी कर ली है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख पाएंगे जैसे मैंने टॉप पे क्लिक किया तो सारा डेटा हमारा टॉप पे यहाँ पे चला गया है। अगर मैं मिडिल वाले पे क्लिक करूँगा तो हमारा डेटा है वो यहाँ पे सेंटर पे आ जाएगा बीचों बीच में।
अगर आप चाहते हो बॉटम में आ जाए तो इस पर आप क्लिक कर लेना, आपका डेटा यहाँ पे बॉटम में आ जाएगा। अगला ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर क्या है, ये इंक्रीज और डिक्रीज का ऑप्शन है, इंडेंट द पैराग्राफ का। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप क्या करेंगे, ये आप लेफ्ट राइट सेंटर यहाँ पे कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं स्टेप बाय स्टेप आगे हो तो उसके लिए आप इसका यूज करेंगे। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे आगे पीछे हो रहा है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगला ऑप्शन है रोटेट का। अगर आप चाहते हो जो हमारा डेटा है इसको हम रोटेट कर लें तो इसको आप सिंपल यहाँ पे सिलेक्ट करके और यहाँ पे रोटेट पे क्लिक कर लेंगे तो आपको डेटा यहाँ पे रोटेट में हो जाएगा। अगर दोबारा इसको सही करना है तो इसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे आके फॉर्मेट सेल पे क्लिक करके और इसको यहाँ पे सेंटर पे कर लेंगे और इसको ओके कर लेंगे। तो आप देख पाएंगे जो आपका डेटा था दोबारा वापस सेंटर पे हो चुका है। अब अगला ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों है wraptext का। अब wraptext क्या काम करता है, अब जैसे कि आप यहाँ पे कुछ भी लिखते हो दो तीन कॉलम में चला जाता है। अब आप चाहते हो जो हमारी कॉलम की विड्थ है चौड़ाई वो ज़्यादा ना हो, वो उतने रहे और जो हमने लिखा है वो एक ही कॉलम में एडजस्ट हो जाए। तो वो कैसे होगा आप देखना। यहाँ पे मैंने यहाँ पे कुछ टाइप कर दिया कॉन्सेप्ट कंप्यूटर सेंटर। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो जो मेरा डेटा वो यहाँ पे तीन कॉलम में चला गया है। तो अब मुझे यहाँ पे एक ही कॉलम में इसको करना है। तो यहाँ पर होगा क्या दोस्तों, जो हमारी कॉलम की जो चौड़ाई है वो उतनी ही रहेगी और यहाँ पे जो रो की हाइट है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक बड़ी हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर wraptext पे क्लिक कर लेता हूँ तो आप देख पा रहे होंगे हमारी कॉलम की विड्थ चौड़ाई उतनी है, सिर्फ यहाँ पे क्या हुआ रो की हाइट यहाँ पे बड़ी हो गई है। तो यहाँ पर होता है wraptext का काम। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा merge and centre. Merge and centre क्या होता है, यहाँ पर हम कई सेल को मर्ज कर सकते हैं, कई सेल का यहाँ पर हम एक सेल बना सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे बहुत सारे सेल सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद अगर आप मर्ज पे क्लिक करता हूँ तो आप देख पाएंगे यहाँ पर पूरा डेटा मर्ज हो चुका है, पूरा सेल मर्ज हो चुके हैं। अब इसको आप अनमर्ज करना चाहते हो तो आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे अनमर्ज पे क्लिक करेंगे तो आपका डेटा यहाँ पे अनमर्ज हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन और होता है हमारे पास मर्ज अक्रॉस का। अब मर्ज में क्या होता है दोस्तों, जो हमारा डेटा है, जो हमारी एक्सेल शीट है, इसमें जो रो वाली लाइंस होती है वो दोस्तों रह जाएगी और जो कॉलम वाली लाइन है, यहाँ पे कॉलम वाली ग्रिड लाइन है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मर्ज अक्रॉस पे क्लिक किया तो यहाँ पर जो हमारी कॉलम वाले ग्रिड लाइन थे वो यहाँ पे हट चुके हैं और केवल रो वाले ग्रिड लाइन यहाँ पे रहे हैं। तो यहाँ पर आप इसको अनमर्ज करना चाहते हो सिंपल सिलेक्ट करके और आप यहाँ से इसको दोबारा अनमर्ज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम आ जाते हैं यहाँ पे नंबर्स ग्रुप में। अब नंबर्स ग्रुप में क्या है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको जनरल का ऑप्शन दिखाई देगा, नंबर का ऑप्शन, करेंसी का ऑप्शन, अकाउंटिंग का ऑप्शन।
तो दोस्तों यहाँ पे हर ऑप्शन का काम क्या है, आप देख पा रहे होंगे जो हमारा एक्सेल शीट है ये पहले से जनरल में होता है। अगर हम यहाँ पे कुछ भी टाइप करते हैं तो सिंपली टाइप हो जाता है। जैसे हम यहाँ पर डेट लिख रहे हैं तो हम यहाँ पर डेट लिखेंगे तो दोस्तों तो डेट में ही रहेगा, कुछ भी चेंज नहीं होगा। जैसे मैंने यहाँ पर डेट लिख लिया कुछ भी, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर सिंपल डेट लिख चुका है। अगर दोस्तों बाय चांस हमारे एक्सेल शीट के यहाँ पर सेटिंग चेंज हो जाती है और वो एक्सेल शीट नंबर में हो जाता है, तो ऐसे कंडीशन में अगर आप यहाँ पर डेट लिखोगे, टाइम लिखोगे, करेंसी लिखोगे, कुछ भी लिखोगे दोस्तों, तो वो किसमें चेंज हो जाएगा, नंबर में चेंज हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर डेट लिखता हूँ कुछ भी, तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों जो मेरे डेट है वो यहाँ पे नंबर में चेंज हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर टाइम लिख रहा हूँ तो आप देख पाएंगे जो टाइम है वो भी नंबर में चेंज हो गया। तो इसको हम सही कैसे करेंगे, इसके लिए हमें यहाँ पे सिलेक्ट करके और यहाँ पर जाएंगे हम, यहाँ पर हम इसको लॉन्ग डेट शॉर्ट डेट दोनों में से किसी पर भी कर सकते हैं। शॉर्ट डेट में क्या होगा दोस्तों, इस तरह यहाँ पर डेट आ जाएगी। अगर आप लॉन्ग डेट पर क्लिक करेंगे तो आप देख पा रहे यहाँ पर लॉन्ग डेट भी आ चुका है। इसी तरह अगर आप टाइम भी सही करना चाहते हो तो इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पर टाइम पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर टाइम भी यहाँ पर सही हो चुका है। इसके बाद दोस्तों जो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए यही ऑप्शन बाहर भी दिए गए, मैं बाहर ही आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। उसके बाद अगला ऑप्शन दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे करेंसी और अकाउंटिंग का है। अगर आप यहाँ पे कुछ भी करेंसी टाइप करते हो तो आप यहाँ पे जैसे मैंने टाइप कर लिया कुछ भी करेंसी, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसके आगे से रुपए का सिंबल या कोई डॉलर का सिंबल नहीं लगा, जबकि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि इसके आगे रुपए का सिंबल और करेंसी का सिंबल यहाँ पर दिया गया है। अगर आप भी चाहते हो कि इसके आगे रुपए का सिंबल आए तो आप यहाँ पे दोनों में से किसी एक पर भी क्लिक कर सकते हैं, अन्यथा आप बाहर से यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ भी अकाउंटिंग का और करेंसी का यहाँ पर सिंबल दिया गया है, तो आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे यहाँ पर रुपए का सिंबल लग चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे परसेंटेज का ऑप्शन दिया गया। परसेंटेज का ऑप्शन क्यों दिया गया दोस्तों, अगर आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करते हो तो टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे परसेंटेज लगाना पड़ता है। अब हम चाहते हैं कि हम केवल नंबर टाइप करें और इसमें परसेंटेज अपने आप आए, तो उसके लिए हमें क्या करना है, पूरा कॉलम सेलेक्ट कर लेना जिसमें आप परसेंटेज लिखोगे और यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लोगे। और सिलेक्ट करने के बाद आपको दोस्तों करना क्या है, यहाँ पर आप जैसे नंबर टाइप करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे परसेंटेज अपने आप लग जा रहा है। उसके बाद अगला ऑप्शन यहाँ पे दिया गया कोमा वाला। तो कोमा क्या काम करता है दोस्तों, जैसे आपने यहाँ पे कुछ भी करेंसी लिखा है और उसके बीच में आप कोमा देना चाहते हो तो जैसे आप इसको सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखेंगे कोमा भी इसके बीच में आ चुका। अगला ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों आप देख पाएंगे यहाँ पर दिया गया है इंक्रीज डेसिमल और डिक्रीज डेसिमल। इसका काम क्या होता है, यहाँ पे जीरो बढ़ाने का और घटाने का काम होता है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना।